लोकसबा चुनाओ जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं वेसे वेसे रोज नए चुकाने वाले खुलासे हो रहे हैं पहले ठोक में कॉंग्रेसी भाजपा में चले गए तो फिर इदर राजकुमार रोत ने वागड में बासवाडा डुंगरपुल लोकसबा सीट से चुनाओ लडने का एलान कर दिया बोला बुक्का बोला देंगे दूसी तरफ बाड मेर जैसल मेर से युवा निता रविंदर सींग भाटी ने भी लोकसबा के लिए कमान उठा ली और बोल दिया के भचीड़ा बोला देंगे अब इस बुक्के और बचीड़े के बीच में भाचपा का राजस्तान मिशन 25 मुश्किल में नजर आ रहा है क्योंकि आपको बता दें कि अगर एक भी सीट राजस्तान की कम हुई तो भाचपा को नुक्सानी होगा राजकुमार रोत ने एलान करके एक मुश्किल तो खड़ी कर दिये अब दूसरी मुश्किल बाड मेर के शिर लोक सवासी से विधायक रविंदर सिंग भाटी खड़ी करने वाले है आपको बता दूँ कि रविंदर सिंग भाटी युवा नेता हैं और बाड मेर जेसल मेर मेर में खासे लोक पुरिये भी हैं जैसे राजकुमार रोत भारत हादिवासी पार्टी के नेता हैं और उन्होंने चोरासी विधान सवासे शांदार जीत हासिल की है और अब लोकसवासीट के पृत्याशी हैं उन्होंने अपने शोशल मीडिया पर इसकी घोशना करते हुए लिखा जोहार लोकसवास शेत्र बास्वारा के समस्त सामाजिक इकाई बीएपी पार्टी के बत्यादी कारी कारी करता एहम निर्माचित शेत्र की आम जनता की भावना को समझते हुए बीएपी पार्टी के राश्टी अद्यक्ष महोदय द्वारा मुझे सांसत प्रत्याशी के रूप में घोशित किया उसके लिए धनिवाद जोहार तो इस एलान से साफ है कि राजकुमार रोत भाचपा के लिए एक बहुत बड़ी मुसीबत बनके बासवाडा डुंगरपुल लोकसवा सीट से उब रहे हैं अब इदर बाड मेर जैसल मेर लोकसवा सीट की बात करें तो यहां भी रविंद्र सींग भाटी ने नींदे उड़ाई हुई है भाटी ने कहा कि समर तक चाहेंगे तो बचीडा बोला देंगे इसी बयान ने बीजेपी के लिए टेंशन खड़ी कर दिये दरसल शिव इरायक रविंद्र सींग भाटी आज 11 मार्ट से बाड मेर जैसल मेर लोकसवा की देवदर्शन यात्रा शुरू करने जा रहे हैं एक दिन पहले एक कायर करम में पहुँचे रविंद्र सींग भाटी से जब मेडिया ने पूछा कि आपकी देवदर्शन यात्रा की आफिर मंचा क्या है तो भाटी ने क्या कहा वो आप सुनिए मिना राजस्तान विदानसवारों सदसे बढायों तो वो बणाउनाली मारी जनता है और करनाली भी जनता है एक टाइम तक वो सिरफ अधिकारिक रूप रे मीना दूधोड़ परिवार रो तो पर हमें महारू परिवार है सब और यह सब परिवार सदसे रूप जयां आदेश रहे है वहां आगे कदम उठाँ क्या कारेक्रम करेंगे आने वाल जनों में जनता से बात्रीक करने की जी बिल्कुल आणाले 11 तारीक मिना दर्शनयातरा मातर निकल रहे हैं और सबार साथ और सायोग रे बेड़ों देव दर्शन भी कर रहां और सबा मिना विचार विमर्स पर बढ़िया होगा एतियासिक होगा बहुत कुछ नई चीज़ें आई आई एक आपका प्रसी डायलोग भी बता दीज़ेगा बाठी ने चुनाव लण्ये को लेकर इस पस्ट तो कुछ नहीं का आना कि लोगसभा चुनाव लण्ये को लेकर एक बड़े संकेत देडा लहें इससे बाड मेर जैसल मेर लोगसभा सीट पर बीजेपी की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं भाटी ने कहा कि पहले में सिर्फ दुदोड़ा परिवार का सदे से था लेकिन मेरी जंता मेरा परिवार है जो जंता का आदेश होगा वही करूँगा जब भाटी से पूछा गया कि बीजेपी से आपकी बातचीत चल रही है तो उन्होंने कहा कि मेरी बातचीत सबी से चल रह इस बार आपकी मन्शा क्या है इस पर सवाल इस सवाल पर भाटी ने कहा कि इस बार जो कुछ होगा अच्छा ही होगा एतिहासिक होगा बहुत कुछ चीजें नहीं आएंगी भाटी ने कहा भचीडा बोला देंगे अब ये दोनों युवा नेता एक तरीके से भाचपा के लिए बड़ी मुश्किलें बंदे जा रहे हैं आपका इस ख़बर को लेकर क्या राय है और राजकुमार रोत और शिव विधायक रविन सींग भाटी के बारे में आपकी क्या राय है नीचे कमेंट बोक्स में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद